नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चेनल में दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब हो जाएं तैयार आप सभी के जीवन काल में बगवान सनिदेप का माया चलने वाला है जी हाँ दोस्तों अब आपके जीवन काल में आने वाले पांच दिनों के अंदर जो कि वह क्या नशीब है जिहां दोस्तों जलसल दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने बाले पांच दिनों के अंदर बगवान सनीदेप के आसिम किरपा द्रिष्टी आपके राशी वालों के उपर देखने को मिल रहे हैं जिहां दोस्तों बगवान सनीदेप आपके राशी में अश्टम भाव में है जिनसे दोस्तों बगवान का आसिम किरपा आपके अब परतेक छेतर में आपको मिलने वाले हैं धनलाप के छेतर में आपके केरियर बिजनेस और ब्यपार के छेतर में आपको वो बड़ी खुश ख जिहां दोस्तों जो गलतियां आपने पिछले समय की है उन गलतियों को अब आपको छोड़ना होगा तभी दोस्तों आप लोग चल कर कोई भी मुसीवत में नहीं पड़ेंगे जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि पिछले समय आपने जिन लोगों पर भरोसा किये हैं जि जान में रखना है सबी बातें बहुती महत्पुन तरीके से ग्रह गोचर पर निर्मित है अर्था जो भी भक्त आज की इस वीडियो को आंद तक ध्यान से देख लेगा तो दोस्तों उनके जीवन काल में भगवान सनीदेप की आसिम किरपाद्रिष्टी आने वाले शमे में भ दादें की आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं जब सभी के रास्ते बंद हो जाते हैं तो दोस्तों एक भगवान का ही रास्ता बजता है जिनने हम खटखटाते हैं जी हां दोस्तों और वहां पर जाने से कोई भी विक्ती घावराता नहीं है क्योंकि दोस्तों वहाँ पर भगवान के दरबार में भगवान की ऐसी एनरजी हमें मिलती है जिन से हमारी सारी चींताएं भी खत्म हो जाती है जी हाँ दोस्तों और अब आपके भी जीवनकाल में भगवान सनेदेप की च्छाया पढ़ने वाले हैं जिन से सभी परक का फल तो अब आपको मिलकर ही रहेगा क्योंकि दोस्तों नया के देपता भगवान सनेदिव अगर आपके साथ हैं तो दोस्तों आपको डरने की कोई बात नहीं है भगवान आपको जो भी दे रही है तो दोस्तों वे आपके लिए कम नहीं है और दोस्तों जब आप इन्हें स आशो में खूसी के आशो आ जाएंगे, क्योंकि दोस्तों, आप सभी को बता दें कि पिछले समय से आपने बहुत ही जादा महनत किया है, बहुत जादा शबर रखा है, सभी लोगों ने आपको चिलाते रहते थे, सभी लोगों ने आपको जितना दुख तकलिप दिया है, वे दोस्तों बिना देर की ये जानते हैं कि कौन से खुशखबरी भगवान सरीदेप के आसिम आसिरवाद से आने वाले पौश दिनों के अंदर आपको मिलना वाले हैं। किन-किन छेतरों को लेकर आपको शादान रने होगें। कोन से कार आपके लिए भागेशाली होगें। और किन छेतरों में आपको कार करने से लाप की प्राप्ती होगी। और भगवान सरीदेव के आसिम आसिरवाद से आपके घर के माहुल में पारवारिक जीवन में आपके पर देक चेतर में क्या-क्या सुधार होंगे तो दोस्तों आंतर तक देखिएगा उश्यप अले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंड बोक्स में सच्चे मन से जैस सनेदेव लिखेंगे तो सनेदेव का आसिम की रुपा आप सभी को प्राप्त होगा दोस्त बात करते हैं श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही अच्छे मुल्यवान ग्यान से एक बहुत ही अच्छे विचार से जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इक्षा सक्ति जागरित होगी और यहाँ बात हैं आपको आगे चल कर बहुत ही मुल्यवान शावित होने वाले हैं तो हैं दोस्तों बात करते हैं कि एक बार एक राजा नगर भर्मन को गया, रास्ते में देखा एक छोटा बच्चा माटी के खिलोनों को कान में कुछ काता है, फिर तोड़कर माटी में मिला रहा है, राजा ने अचरा से पूछा तुम ये सब क्या करे हो, बच्चे ने जवाब दिया, मैं इन सब से पूछता हूँ कि कभी राम नाम जपा है, ये नहीं बोलते तो माटी को माटी में मिला देता हूँ, राजा ने सोचा इतना छोटा सा बच्चा इतनी ग्यान की वात है, राजाने बच्चे से पुछा, तो मेरे साथ मेरे राज महल में रहोगे बच्चे ने अच्छे से जवाब दिया, जरूर रहूंगा, पर मेरी चार सरते हैं जब मैं सोऊं तब तुम्हें जागना पड़ेगा जब मैं भोजन करूँगा तुम्हें भूखा रहना पड़ेगा मैं कपड़े पहनूँगा मगर तुम्हें नगन रहना पड़ेगा और जब मैं कभी मुसीबत में आओं तो तुम्हें अपने सारे काम छोड़कर मेरे पास आना पड़ेगा अगर आपको ये सरते मंजूर है त तो मैं आपके राज महल में चलने को तयार हूँ। राजा ने कहा ये तो असंभव है। बचे ने कहा राजन तो मैं उस परमतमा का आसारा छोड़कर आपके आसारे क्यों रहूं। जो खुद नगन रहकर मुझे पहनाता है। खुद भूखा रहकर मुझे खिलाता है, खुद जाकता है और मैं निशित सोता हूँ। और जब मैं किसी मुसीवत में होता हूँ, तो बिना बुलाई मेरे लिए अपने सारे काम छोड़कर दोड़ा आता है। कथा का भाव केवल इतना ही है कि हम लोग सब कुछ जानते समझते हुए भी बेकार की विशे बेकार में उलजकर परमत्मा को भुलाई बेठे हैं, जो हमारे पलपल संभाल कर रहे हैं, उस प्यारे के नाम को भुलाई बेठे हैं। जहां दोस्तों, अगर आप अमारे इन बातों से सामझते हैं, क्रिश्न जी के अच्छे ज्यान से सामझते हैं, तो दोस्तों विडियो को एक प्यारा सा लाइक आवश करें, और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें, जैस्री क्रिश्न राधे राधे। दोस्तों, इन दिनों में भगवान की किरपा से आपके किसमत में कुछ जादू जैसा होने वाला है, गिरेशिती और भाग आपके पक्ष में है, अपने संपर सुतरों को और अधिक मजबूत करें, कोई राधे तिक उपलेब्दी प्राप्त हो सकती है, जिसे समाझ में आप आपका रुतबा बढ़ेगा, साथि आए में भी बृति होगी, सगे समंधियों का सहयोग और अशने आपके उपर बना रहेगा, आज निश्य थी आपको कोई खुस खबरी मिलने वाली है, दिन मन मुतावित तरिकरी से व्यतित होगा, जिसे मन पर बृत रहेगा, अगर पर सिर्वात सने आप पर बना रहेगा, तो उनके मार दर्शन पर अमल करना आपकी ग्रोथ में सहयक रहेगे, दिन बहुती व्यस्तम और मेहनत बाला रहेगा, और आपको अपने कामा में सफलता मिलेगी, फाइनन समिदी काम समय पर पूरे हो जाएगे, संतान की तरफ से भी को को शला का वीशे शमान दिया जाएगा, परिवार के साथ सोपिंग यादी में भी सुखत समीवेतित होगा, साथे साथ दोस्तों कहीं इन्वेस्टमेंट की सोच रहे हैं, तो तुरंद फैसला लें, क्योंकि सही समय पर सही निले लेने की अनुकुल पर नाम ही मिलते हैं, कि दूसरों की वेक्तिगत मामलों में हस्तेचेप ना करें, फड़स्यों के साथ कहा सुनी होने की असंका है, जिसके वज़े से आपकी मान हानी हो शकती है, विद्याती वर्ग अपनी पढ़ाई के पढ़ती लापार्वे ना करें, कारवारी मामलों में वैस्ता बने रहेगी, मसेनेरी यादी से जुड़ी वैवसाई आज लापदाईक इसे ती में रहेंगे, कोई सुभवा में हैत्यपून यात्रा शंभव होने की शंभावना है, नुकरी में अपने कारियों के बहुत ही साबधानी से करें, वरना दिकत्तें बढ़ेगी, परवारी वतारुन आपने कारें बना रहेगा, आकरें दोस्तों किसी से जहगला जहन जहट में ना पड़ें, दोस्तों के मामले में हस्तशेप करने से बचें, नुकरी पैसा वेक्तियों को भी कोई उपलब्दी मिलने के योग बनी हुए हैं, बहुत था उचदेकारियों का भी सहयोग बना र सभाव को बदलें, दोस्तों इन तरह की को देखकर आपके जलन की भावना से कोई रिस्तदार ही आपके पीट पीछे अफवाप फिला सकते हैं, पर तो अपने गुसे पर कंट्रोल करके सांती पुन तरह के से काम लें तो परिस्तियां ठीक हो जाएगी, परिबारी मामले मे ज़्यादा टोका टाकी न करें, वहीं दोस्तों आपके लब लाइब के बारे में बात करें, तो अवेवाई दिवेक्तियों के लिए भी कोई अच्छा रिस्ता आने से परिवार में सुखनामा माहुल रहेगा, प्रहम समन्द में मिंडिकरता बढ़ेगी, पति-पत्ने के विच कुछ मनमुटाब जैसी इस्ति बने रहेगी, महुल सुखनामा बनाने के लिए कुछ मनरण जन्वा उपार देने समन्दिक कारकरम बनाएं, आपके स्वास्त के बारे में बात करें, तो खांसी जुकाम जैसी समस्या रहेगी, ज्यादा पोलेशन और मोसम के बदलाब या फिर दोस्तों किसी के जातक पर सनी की साड़े साती या सनी धहिया चल रहे हो, तो दोस्तों सनी तुरियोदसी के दिन साम के समय पीपल के पेड़ की पूजा करें, और वहाँ सरसों के तेल का दीपक जलाएं, इसके बाद सनी देप के मंत्र ओम सम्व सनी चराय नमा का 108 आठ बार जाब करें, मानाता है कि इसा करने से सनी ग्रह की सवे परिशानियां दूर होंगे, दोस्तों यूमीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, यदि अच्छा लगा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके कॉमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय सनी द अशिरवाद आपके और आपके पूरे परिवार पर पढ़ सके, धन्यवाद